मेरी मांग भी है कि पुराणी पेंशन को भी अदुदेगजी भाल के चाहिए जो करमचारी देश के सेवां में लगे हैं उनका भी समान होना चाहिए 98% private sector है 2% सरकारि सेक्टर है तो 98% private sector में भी हमारी सिदारी की बात होनी चाहिए अगनिवीर योजना को उटा कर फुना सैना वर्ती शुरू की जाए और साथ साथ भारत की सबसे प्राचीन वे बहादूर रेजिमेंट में से एक चमार रेजिमेंट को फुने बाहर करा जाए ऐसा भी मेरा आप से आख रहा है सिरी चंसेखर जी मानेवर काशीराम साथ को मैं याद भी करता हूँ आज के दिन पर साथ साथ नगीना की महान जनता और भी मार्मी और हमारी पार्टी आजाथ समाज पार्टी काशीराम के साथियों का भी धन्यवाद करता हूँ इसके बाद अपने कुल गुरु जगद गुरु सद्गुर अविदाज जी माहराज को भी मैं नमन करता हूँ जिन्हों दुनिया को लगबग 600 साल पहले बेगमपुरा शेहर के रूप में दुनिया का सबसे महाल लोक्तांत्रिक दर्सन दिया अध्यक्स मौदे माने सभापती जी 14 अगरत 1947 को ये देश अंग्रेजों के अधीन था 15 अगरत 1947 को हम लोग आजाद हुए 16 अगरत 1947 को देश आजादी में था लेकिन धन दर्ती राजपार्ट में बटवारा नहीं हुआ जो साधन संसाधन थे उनमें बटवारा सही रूप सना होने कारण एक बहुत बड़ी अबादी सुधाव से बंचित और समान से बंचित रह गई उनको समान देने के लिए और अंतिम वेक्ति तक सुधाय पहुँचे इसके लिए लोक्तंत्र की विवस्ता हुई लेकिन आजादी के सतर साल बाद भी हम कहां खड़े हैं इस पर चिये चिंता का विशह है मैं मानता हूँ कि समाजिक नयाय तभी होगा मानने सभापती जी जब जाते जंगना पूरी होगी और जाते जंगना कराये जाएगी और साथ साथ संख्या के अधार पर आरेक्षन जो है वंचित वर्गों का बढ़ाये जाएगा उसके साथ साथ जब राश्पती जी अभीबाशन पर बात रख रही थी तो उन्होंने सहरी और ग्रामिन शेत्रों के विकास की बात कही और ये भी कहा कि दुनिया में सबसे उत्तम शेर हमारे याँ बने लेकिन मानने सभापती जी 70% आबादी तो गाओं में निवास करती है तो गाओं के अबादी के वारे में भी सोचना होगा का उनका जीवन कैसे बदले मानने सभापती जी उश सेक्षनिक संथानों में बाउजन समाज के जो छात्र हैं उनके साथ कास्ट एक्टोसिटी हो रही है लेंतर उनकी हत्या हो रही है साथ साथ जो सरकारी करमचारी हैं दफ्तरों में उनके साथ भी सभापती जी जातीकत और धार्मिक जो है सोचन किया जा रहा है इसलिए मेरी मांग भी यह है कि पुरानी पेंशन को भी अद्धिक जी बहाल किया जाए जो करमचारी देश की सेवा में लगे हैं उनका भी समान होना चाहिए साथ साथ सभापती जी भाजपाने चुनावी लाब के लिए सबका साथ सबका विकास के नारे दिये जो खोकले हैं क्योंकि 10 साल में दलित पिछड़े आदिवासी मुस्लिम और अन्य धार्मिक लख सब के जो अत्यचार हुए हैं वो किससे छिपेवे नहीं है ये गलत है य चाहिए सभापती महोदे जी महामें राष्टपती जी के अभी बाशन में नीजी छेत्रों में SCST OBC को रिजर्वेशन देने का कोई उलेख नहीं हुआ है जो कि आज चर्चा का विसा क्योंकि 98% प्राइवेट सेक्टर है 2% सरकारी सेक्टर है तो 98% प्राइवेट सेक्टर म हुआ है वो भी अभी नंगे उन पर भी सोचना पड़ेगा माने सभापती जी जिस छेत्र से मैं चुनके आऊ नगीना से वह बहुत पिछड़ा छेत्र है उस छेत्र में कोई विसेस आर्थिक पैकेज नहीं दिया गया रोजगार की सेवाई नहीं है नोजवान प्लायन करत हुआ कि वहां के लोगों को बार संजाद दिलाई जाए माने सभापती जी चीन हमें आख दिखा रहा है और लगातार हमारे देश की सिमाओं में घुस्पेट कर रहा है इसलिए अगनिवीर योजना को उटा कर फुना सैना वर्ती शुरू की जाए और साथ-साथ भारत की में बाहर कर बाहल करा जाए ऐसा भी मेरा आप से हक्र है माने सभापती जी पिछले सारे परधान मंत्रियों ने मिलकर जितना कर्ज लिया है उससे दुगना कर्ज हमारे वर्तमान के परधान मंत्री जी ने लिया है किसान अगर आपना कर्ज माप कराने के लिए जाता है तो सरकार ने धन्ना सेटों का पंद्रा लाग करोड रुपय माप किया है इस ओर हमें ध्यान देना पड़ेगा हमारी आने वाली पीडियो को ये कर्द चुकाना पड़ेगा माने सभापती महोदी जी किसानों को MSP की लीगल गरंटी तथा किसानों का कर्द माप होना चाहिए साथ साथ दो प्रेल 2018 को SST के बच्चों पे बहुत बड़े पैमाने मुकद में लगे थे वह हमारी लड़ाई सही थी यह सुप्रिम कोर्ट में माना और बाद में सरकार नहीं माना वह मुकद में तुनत वापिस होने चाहिए माने सभापती जी प्रेस जो है उस पे भी सिकंजा क सस्पेंड करा दे जारे हैं साथ सबापती जी पेप लीका TIM की कि प्रिकर्शाव के कैंसल होने से देश की नोजवाने का भईस से खत्रे में नीट यूपी सिफाही भर्ती सबापती जी और नुटिया शिकसक भर्ती में आरप आशें गोठाला हुआ हुआ कोई पूछने वाला नी खून के आंसू रो रहे हैं बच्चे विरोजगारी का दंस युवा जेल रहे हैं इसलिए मेरा आग रहा है कि युवाओ के लिए माने सभापती जी मैं पहली बार बोल रहा हूं आप कहेंगे मैं बैठ जाओंगा मैं सवेदानी मर्यादा को पालन करूंगा बगर हम तो माने सभापती जी सुनी रहे हैं आप बोलिए एक में दनेवा दनेवा सभापती जी नारी सम्मान की बात करने वाली सरकार हमने मनिपू महिलाओं में भी पिछड़े और मुस्लिम वर की आदिवासी वर की महिलाओं के साथ आज भी NCRB का डाटा कहता है सर जो जुल्म हो रहा है वो सहन यह नहीं है सर साथ साथ कोवीड में तैरती हमने कोवीड पर बहुत सुना सर कोवीड में तैरती लासे भी गंगा में हमने सभापती जी समात कर रहा हूं नोट बंदी पर छोटे मजलों दोग की जो कमर टूटी वह भी हमने देखी है सभापती जी सेक्षिनिक संस्थानों में चिकिस्था संस्थानों में OVCST के योग्ड़ा बैरती को NFS करके जिसके निकाला जा रहा है लेटल एंट्री करके जिस सभापती जी एक मिनट चाहिए सभापती जी राश्पती जी ने धरम के बारें बात की ती राम मंदिर से पहले हमारे गुरुगर तुकलगाबाद का फैसला है था राश्पती जी वह सभापती जी अभी तक दिल्ली में इस्तित्त सद्कुर अवदाज जी मारा का गुरुगर नहीं बना साथ साथ सभापती जी अपनी बात को खतम करते वे मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जितना देश द कंड्रक्शन के साथ ये आगरे है कि इन घटनाओं को रोका जाए और देश किसी के किसी की बपोती नहीं है देश सविधान से चलता आए सर और सविधान से चलेगा सविधान शेटकानी परदाजनी की जाए सर धन्यवाद